EXAM21 के प्लेटफॉर्म पर आपका welcome है। मैं Kamlesh sir. हम लोग इस सेशन में इस बात पर डिस्कस करेंगे कि 14 मई 2023 को जो उत्तर प्रदेश पीसीएस का प्री एग्ज़ाम होना सुनिश्चित है, इस एग्ज़ाम में अभ्यर्थियों को किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, ओके। यानी इन अभ्यर्थियों के लिए जो इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन है उसे बहुत ही ध्यान रखने की ज़रूरत है और इसीलिए हमने यह वीडियो लाया है कि आप लोग इसे अच्छे से जान लेंगे, क्योंकि जो न्यू कंपटीटर हैं वह बहुत अधिक गलती करते हैं और यह गलती होने के बाद उन्हें अगर गलती हो गई, प्रारंभिक गलतियाँ हो गई, तो फिर आयोग द्वारा इसे क्षम्य नहीं है, क्षमा नहीं किया जाता है, किसी तरह से आपको माफ़ी आयोग द्वारा नहीं दिया जाता है। इसलिए आप लोग इन अनुदेशों पर बहुत ही ध्यान रखेंगे और इन्हें अच्छे से पढ़ लेंगे और पहले से प्रिपेयर्ड रहेंगे कि एग्ज़ाम हॉल में इसलिए आपसे गलतियाँ हो जाती हैं कि जब अभ्यर्थी अपने सेंटर पर एग्ज़ाम हॉल में पहुँचते हैं तो उस समय बहुत ही घबराहट रहती है और उस घबराहट में वह सामान्य सामान्य सी जो गलतियाँ हैं जो नहीं होनी चाहिए उनसे हो जाती है। इसलिए ये गलतियाँ न हो, आप लोग इस वीडियो को अवश्य देखिएगा और जिससे एग्ज़ाम हॉल में होने वाली गलतियाँ आपसे न हो, ओके। तो आइए हम इन पर डिस्कस करते हैं कि आपको क्या नहीं करना चाहिए और एग्ज़ाम हॉल में क्या करना चाहिए और क्या करेंगे और क्या नहीं करेंगे। तो सावधानी पूर्वक आपको अपने इन अनुदेशों को ध्यान से पढ़ना है जो महत्वपूर्ण अनुदेश दिए गए हैं, ओके। तो आइए हम लोग इनको शुरू करते हैं, इन अनुदेशों को जो आयोग द्वारा दिया गया है। तो यहाँ पर ध्यान रखना है कि जब आप लोग एग्ज़ाम हॉल में पहुँच जाएंगे तो सबसे पहले कक्ष निरीक्षक के द्वारा आपको आंसर शीट प्रोवाइड कराई जाती है, ओके। और आंसर शीट इसी तरह की होती है, आपको ऊपर लिखा रहेगा पब्लिक सर्विस कमीशन, इस तरह लिखा रहेगा, यानी लोक सेवा आयोग उत्तर प्रदेश, ऐसे आपको लिखा रहेगा, ध्यान रखना है। तो इसके बाद आप देखेंगे तो नीचे आंसर शीट लिखा रहेगा, यानी उत्तर पत्रक लिखा रहेगा। अब यहीं से आपको फिलअप करना है और आप एग्ज़ाम हॉल में बहुत ही रिलैक्स मूड में आपको रहना है, क्योंकि यह गलतियां अगर आप कर देते हैं तो यह गलतियां आयोग द्वारा क्षम्य नहीं होती है और फिर आपका रिजल्ट रुक जाता है, यानी आपका जो आंसर शीट है उसका उसे चेक आयोग द्वारा नहीं किया जाता है। तो इस बात को ध्यान रखना है। तो यहाँ पर सबसे पहला आप पॉइंट देखेंगे तो लिखा है परीक्षा का नाम, okay, name of the examination, तो यहाँ पर ये फिलअप कर देना है परीक्षा का नाम। तो परीक्षा का नाम यहाँ पर भर देना है आपको। इसके बाद दूसरे कॉलम में आप देखेंगे परीक्षा की तिथि, डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो डेट भी भर देना है जिस दिन आप एग्जाम दे रहे हैं, यानी 14 मई 2023, यहाँ पर डेट आप डाल देंगे। इसके बाद तीसरे कॉलम में आप देखेंगे परीक्षा केंद्र तथा जिले का नाम, name of centre and district, okay. तो यहाँ पर परीक्षा केंद्र तथा जिले का नाम भर देंगे, साथ में कोड भी यहाँ डाल देंगे। आपके जो एडमिट कार्ड है उस पर लिखा रहता है, ओके। इसके बाद नीचे देखेंगे विषय का नाम, नेम ऑफ सब्जेक्ट। अब यहाँ विषय का नाम क्या है, विषय का नाम आप देखेंगे तो अगर फर्स्ट जो प्रथम पाली है, प्रथम पाली में सामान्य अध्ययन फर्स्ट पेपर, तो यहाँ पर डाल देंगे सामान्य अध्ययन फर्स्ट पेपर, ओके। अगर सेकंड पाली है यानी दूसरा शिफ्ट, सेकंड शिफ्ट है, तो वहाँ पर सामान्य अध्ययन द्वितीय प्रश्न पत्र डाल देंगे, ओके। इसके बाद यहाँ पर रोल नंबर, अनुक्रमांक इस खाने में आप भरेंगे, फिलअप करेंगे। और बहुत ही अनुक्रमांक भरते समय बहुत ही आपको ध्यान रखना पड़ता है, सावधानी पूर्वक भरना पड़ता है, क्योंकि गलती हो जाने के बाद आप जो है वाइटनर अथवा जो ब्लेड इत्यादि का प्रयोग करते हैं वह प्रयोग नहीं किया जाता है, इसलिए दिक्कतें हो जाती हैं, ओके। और अनुक्रमांक अगर गलती हो गया तो फिर आपकी जो आंसर शीट है वह उसका चेक आयोग द्वारा नहीं किया जाएगा, तो इस बात को ध्यान रखना है आपको। इसके बाद यहाँ पर देखेंगे लिखा है साइड में क्वेश्चन बुकलेट नंबर, ओके, यानी प्रश्न पुस्तिका क्रमांक। प्र-, प्रश्न पुस्तिका क्रमांक आप देखेंगे तो नीचे हम लोग उस बुकलेट नंबर को भी हम आपको दिखा देंगे, तो यहाँ पर आप फिलअप कर देंगे, यानी क्वेश्चन बुकलेट नंबर दिया रहता है तो इसमें क्या करेंगे, इस इन खानों में उन नंबर को फिलअप कर देंगे, ओके। फिर आगे हम लोग बढ़ते हैं, इसी तरह का बहुत इंपॉर्टेंट ये है इंस्ट्रक्शन। यहाँ पर देखेंगे फिर आपको रोल नंबर डालना पड़ेगा और डिजिट के साथ जितने हैं या इसमें डालना पड़ेगा डिजिट, और इसके, इसके नीचे जो है zero one two three four five six seven eight nine, तो जो अंक इसमें डालेंगे उसी से उसी अंक के नीचे अगर आपका तीन है तो तीन को काला करेंगे, ओके, चार है तो चार को करेंगे, जो जो अंक रहेगा आपको उसे काला कर देना है पूरे, और सावधानी के साथ, यह नहीं कि गलती हो जाए हो जाए और फिर आप उसे मिटा करके या फिर आप जो है ब्लेड से उसे कट करके आप करेंगे या वाइटनर लगा करके, तो ये सब वर्जित है, इसलिए आपको ध्यान रखना पड़ता पड़ेगा। और यह कंप्यूटर आंसर शीट है, इसलिए यहाँ पर किसी प्रकार की गलती हो जाएगी तो कंप्यूटर के द्वारा उसे निगलेक्ट कर दिया जाएगा, चेक नहीं हो पाएगा, इसलिए ध्यान रखना। यहाँ पर विषय कोड, विषय कोड में यहाँ पर अंक डाल देंगे और यह नीचे के खानों को जो भी अंक रहेगा आप उसे ब्लैक कर देंगे, काला कर देंगे। ओके, बहुत सावधानी से आपको भरना है। इसके बाद प्रश्न यहाँ लिखा है प्रश्न पुस्तिका क्रम यानी बुकलेट क्वेश्चन सीरीज। तो सीरीज में आपकी ए सीरीज है तो ए को ब्लैक कर देंगे काला, और यहाँ पर ए लिख भी देंगे। ओके, इस प्रकार अगर बी है तो बी को करेंगे, डी है तो डी को करेंगे, जो भी रहे बड़ी सावधानी पूर्वक आपको भरना है। सेम यही सब रहेगा, ध्यान रखना। इसके बाद जिस जिले में आपका सेंटर है डिस्ट्रिक्ट कोड तो आपका लिखा रहेगा, इसमें आप डाल देंगे। और फिर ये जो गोले हैं ये खाने का बने हुए हैं, इनमें वो काला कर देंगे। इसके बाद केंद्र कोड यानी सेंटर कोड जो रहेगा तीन डिजिट का रहता है, तो इसमें फिलअप कर देंगे। और फिर उसके नीचे क्या करेंगे, इसे भर देंगे, जो भी आपके सेंटर कोड होगा उसको यहाँ पर कर देंगे। फिर यहाँ पर देखेंगे सिग्नेचर, यहाँ पर जो कक्ष निरीक्षक रहेंगे उनका सिग्नेचर यहाँ पर किया जाएगा। अब यहाँ पर इंस्ट्रक्शन यानी अनुदेश दिया गया है, इसको ज़रूर आप लोग पढ़ लीजिएगा। आयताकार खानों और गोलों में केवल काला, देखिए लिखा है ना, केवल काला बॉल पॉइंट पेन का प्रयोग करें, यानी use black ball point pen only. Okay, तो इसलिए हमेशा ध्यान रखना है कि आप ब्लैक के अलावा अन्य किसी प्रकार के पेन का यूज या प्रयोग नहीं करेंगे, क्योंकि एग्जाम हॉल में आप लोग यह अनुदेश यानी इंस्ट्रक्शन नहीं पढ़ पाते हैं और गलती कर देते हैं, इसलिए हमेशा ध्यान रखिएगा। यहाँ पर दो नंबर पर यह दिया है कि fountain pen, gel pen, okay, और स्केच पेन तथा पेंसिल का प्रयोग वर्जित है। तो हमेशा ध्यान रखिएगा कि fountain pen, gel pen, sketch pen तथा पेंसिल का प्रयोग आप नहीं करेंगे और यह ले जाना भी मना है, आपको अलाउ नहीं है, इस बात को आप ध्यान रखना है। ओके, इसके बाद आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो इतना भरने के बाद आपको जब आंसर शीट मिलेगा, सॉरी आंसर शीट नहीं, आंसर शीट तो यही है, जब आपको बुकलेट सीरीज मिलेगी तो बुकलेट सीरीज उस पर अनुदेश रहेगा, आगे है हम आपको बताएंगे। तो जो आप क्वेश्चन करेंगे 150 क्वेश्चन रहेंगे, तो यहाँ पर ये ध्यान रखना है कि ये पूरे 150 यहाँ पर क्वेश्चन आपको दिए गए हैं, तो सभी को आप यहाँ पर 150 क्वेश्चन है तो सभी क्वेश्चन आपको करना होता है और उसमें से जो सही है, जैसे आप 60 नंबर का जो क्वेश्चन है आप देखेंगे कि इसका सही डी है तो डी को फिलअप करेंगे। इसी तरह 120 का अगर बी सही है तो बी को काला करेंगे, ब्लैक करेंगे। अगर 150 क्वेश्चन का ए सही है तो इसको ए को करेंगे। तो इसलिए सभी यह दिया गया है, बहुत अच्छे से आप लोग इसको ब्लैक करिएगा गोले को बहुत सावधानी के साथ। इसमें अगर घबराहट में आप करेंगे तो होता क्या है कि कभी-कभी जल्दीबाजी में आप बी के जगह सी रंग देते हैं। ओके, जब सी रंग देंगे तो आंसर सही अगर बी है, सी रंग दिए जल्दीबाजी में, तो फिर अगर इसको आपको वाइटनर का प्रयोग भी नहीं करना है और फिर आपको किसी प्रकार से इसे मिटाना भी नहीं है और ब्लेड का भी प्रयोग नहीं करना है, अगर करते भी हैं तो फट जाती है बुकलेट, जो आपका आंसर सीट है वो फट जाती है, इसलिए दिक्कत होता है। आई जो कंप्यूटर जो है इस आंसर को एक्सेप्ट नहीं करता है, इसलिए आपका क्वेश्चन एक गलत मान लिया जाता है। इसलिए बहुत सावधानी से आप ध्यान रखिएगा कि कोई भी आंसर फिलअप करते समय वह गलती न के बराबर हो, न के बराबर का से तात्पर्य है कि गलती एकदम न हो। बड़े ही रिलैक्स मूड में आपको एग्जाम हॉल में रहना है। ओके, अब आइए तो यह देखिए इसी तरह रहेंगे और 150 क्वेश्चन रहेगा। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं तो ये 150 क्वेश्चन रहेगा फर्स्ट पेपर में। अगर सेकंड पेपर है, सी सेट का पेपर है, तो वहाँ पर 100 क्वेश्चन रहेंगे। ओके, तो वहाँ पर 100 क्वेश्चन ही आपको भरने रहेंगे। जितना क्वेश्चन रहेगा उतना ही आपको आंसर शीट में रखना है, शेष को छोड़ देना है। ओके, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ देखिए जो आंसर शीट है उसके पीछे उत्तर अंकित करने के अनुदेश भी दिए हैं, इसको भी आप लोग पढ़ लीजिएगा। क्या लिखा रहता है, ओ एम आर उत्तर पत्रक की सभी प्रविष्टियों प्रविष्टियाँ केवल काला बॉल पॉइंट पेन से की जाए। ओके, यहाँ पर दे दिया है कि ब्लैक पेन का ही प्रयोग आपको करना है, काले के अतिरिक्त अन्य सभी रंगों का प्रयोग वर्जित है। ओके, बहुत ही सावधानी से आप लोग पढ़िएगा। दूसरे नंबर पर दिया है fountain pen, gel pen, sketch pen अथवा पेंसिल का प्रयोग वर्जित है। ओके, नंबर तीन है प्रत्येक प्रश्न के लिए केवल एक ही उत्तर अंकित किया जाना है। यदि आप एक से अधिक उत्तर अंकित करते हैं तो आपका उत्तर गलत माना जाएगा। यहाँ दे दिया है कि ए बी सी डी में से अगर ए सही है तो ए को ही करिए, अगर जल्दीबाजी में बी हो गया है तो फिर आप सोचेंगे कि ए को कर दें, तो अगर ए और बी दोनों कर दिए तब भी आयोग द्वारा उसे गलत माना जाएगा। ओके, नंबर चार जो है उत्तर अंकित करने के लिए संबंधित एक ही वृत्त को पूर्णतया गहरा काला करें। यहाँ पर एग्जाम्पल के रूप में आपको दिखा भी दिया है आयोग द्वारा कि अच्छी तरह से उसे ब्लैक करना है, गोले को यानी काला करना है। ओके, तो ये ध्यान रखना है आपको। आगे हम लोग बढ़ते हैं। पाँचवें नंबर पर है, एक बार गोले को काला करने के पश्चात उसमें परिवर्तन संभव नहीं है। इस बात को आप लोगों को ध्यान रखना है। काले किए गए गोले को मिटाएं खुरचें नहीं। ओके, मिटाए खुरचने पर उत्तर का मूल्यांकन संभव नहीं है, यानी आयोग उसका मूल्यांकन नहीं करेगा, इस बात को ध्यान रखना है।
सिक्स नंबर पर जो दिया है, लिखा है अपना उत्तर केवल उत्तर पत्रक में निर्दिष्ट स्थान पर ही अंकित करें। ओके, उत्तर पत्रक में कहीं अन्यत्र अंकन करने पर उसकी गणना नहीं की जाएगी। क्लियर बात है? तो हमेशा ध्यान रखिएगा आप लोग बड़े सावधानी के साथ। सेवेंथ यानी सातवें नंबर पर है, उत्तर पत्रक पर रफ कार्य करना मना है। रफ कार्य के लिए प्रश्न पुस्तिका के अंत में दिए गए दो पृष्ठों का प्रयोग करें। यहाँ पर ध्यान रखना है, जो आंसर शीट है उस पर किसी प्रकार का रफ कार्य नहीं करना है आपको। और रफ कार्य करने के लिए जो आपको वो बुकलेट मिलेगा जिस पर क्वेश्चन लिखा रहेगा, ओके, क्वेश्चन छपे रहेंगे, प्रिंट रहेंगे, उसके लास्ट में आप देखेंगे तो दो पेज रहेगा रफ करने के लिए, आप उसका प्रयोग कर सकते हैं वहाँ पर। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं। यही इंस्ट्रक्शन आपके इंग्लिश में भी लिखा है जो अभी हम लोगों ने हिंदी में पढ़ा है। आप अपने सुविधा अनुसार लैंग्वेज को पढ़ सकते हैं। Black ball point pen, okay, use only use आप, मतलब वही सब इंग्लिश में भी है। और यहाँ दो नंबर तीन नंबर आप पढ़ सकते हैं। सही गोले को करेक्ट कैसे करें, पूरी तरह से भरना है। पांचवा number, six number, seven number, okay. तो यह आंसर शीट का है, आप लोग अच्छे से इसे पढ़ लीजिएगा। जैसे कि हम लोगों ने जो इंस्ट्रक्शन है वह पढ़ा तो बहुत अच्छे से आप लोग देखिएगा केयरफुल होकर के। अब आइए आगे हम लोग बढ़ते हैं। अब प्रश्न पुस्तिका पर हम लोग बढ़ते हैं। यहाँ ध्यान रखना है कि प्रश्न पुस्तिका इसी तरह मिलेगा आपको। तो यहाँ पर सबसे पहले लिखा है जब तक आपको और आंसर शीट के बाद मिले मिलता है, आंसर शीट के 10 मिनट बाद यह प्रश्न पुस्तिका मिलती है। पहले आपको आंसर शीट फिलअप करना पड़ता है, यानी पूरी तरह से उसे भर लेना पड़ता है। ओके, और आपको समय से अपने सेंटर पर पहुंचना है। अगर आप लेट पहुंचते हैं तो आपको यह प्रश्न पुस्तिका भी मिल जाएगा, आंसर शीट भी मिल जाएगा, साथ मिल जाएगा। घबराहट में आप क्या करेंगे, करते हैं, यानी कंपटीटर क्या करते हैं, अभ्यर्थी क्या करते हैं कि जल्दीबाजी में जो अनुक्रमांक है या फिर बुकलेट सीरीज है या फिर जो आपका दिया रहता है प्रश्न पुस्तिका संख्या, क्वेश्चन बुकलेट नंबर भरने में कहीं ना कहीं जैसे यह दिया है, ये सब गलती आप कर देते हैं। कहीं ना कहीं जब गलती कर देते हैं तो और डिस्टर्ब हो जाते हैं, फिर आते हुए क्वेश्चन भी आपके गलत होने लगते हैं। तो हमेशा आपको ध्यान रखना है कि समय से पहले अपने सेंटर पर पहुंचिए आप। इसके बाद कूल माइंड हो करके आप एग्ज़ाम दीजिए अच्छे से और सिलेक्शन श्योर है सर्टेन होगा। ओके, तो यहाँ पर आइए, यह हम लोग प्रश्न पुस्तिका को देखते हैं। यहाँ पर क्या लिखा है, जब तक आपको यह परीक्षण पुस्तिका खोलने को न कहा जाए तब तक न खोलें। ओके, जब तक आपको कक्ष कक्ष निरीक्षक का आदेश नहीं मिलेगा तब तक नहीं खोला जाएगा। आगे सील है, हम लोग उस पर डिस्कस कर लेते हैं। क्यों? क्योंकि आप देखिए यहाँ पर सील लगा हुआ है, आप सील तब तक नहीं तोड़ सकते या फाड़ सकते जब तक कक्ष निरीक्षक के द्वारा आदेश नहीं मिलेगा। ओके, तो यहाँ पर आगे हम लोग देखते हैं, यहाँ पर एक कोड है आपका, ये सीरीज है बी, जहाँ पर आंसर शीट में हम लोग देखे हैं भरना है। यहाँ पर सन लिखा रहेगा, यहाँ पर 2023 इस बार लिखा रहेगा, ओके, यह पिछले बार की है, यहाँ पर 2023 लिखा रहेगा। ये प्रश्न पुस्तिका यानी क्वेश्चन बुकलेट नंबर लिखा रहेगा, जो आपको आंसर शीट पर ये भरना होगा। और यह फर्स्ट पेपर है यानी जनरल स्टडी जीएस का ये फर्स्ट पेपर है, तो आपको लिखा है सामान्य अध्ययन प्रथम प्रश्न पत्र, यहाँ पर समय लिखा है दो घंटे का, पूर्णांक है 200 नंबर का, ओके। फिर इसी तरह आगे बढ़ते हैं, इसके नीचे आप बढ़ेंगे तो यहाँ पर आपको अनुक्रमांक लिखना पड़ेगा, यहाँ पर अंकों में अनुक्रमांक लिखना पड़ेगा डिजिट में, ओके, और फिर यहाँ पर शब्दों में लिखना पड़ेगा, ये ध्यान रखना है। अनुक्रमांक फिर आप लिखेंगे। फिर इसी तरह आगे बढ़ेंगे तो अब इसको आप जल्दी जल्दी फिलअप करके जो लिखा गया है महत्वपूर्ण अनुदेश, इनको आप जरूर पढ़िएगा। लिखा है प्रश्नों के उत्तर के लिए केवल काले बॉल पॉइंट पेन का, देखिए बार बार सभी जगह लिखा है तब भी आप लोग गलती कर देते हैं। प्रश्नों के उत्तर के लिए केवल काले बॉल पॉइंट पेन का प्रयोग करें, ओके। आगे लिखा है अभ्यर्थी उत्तर पत्रक पर उत्तर पत्रक पर उत्तर देने से पहले सभी अनुदेशों को सावधानी पूर्वक पढ़ लें। यहाँ पर आयोग द्वारा बहुत क्लियर आपसे लिख, लिखा गया है कि आप अवश्य पढ़ लें। आगे लिखा गया है आपको अपने सभी उत्तर केवल उत्तर पत्रक पर ही देने हैं। उत्तर पत्रक से तात्पर्य है आंसर शीट, ओके, पर ही देने हैं। परीक्षा के उपरांत उत्तर पत्रक की मूल प्रति निरीक्षक को सौंप दें, ओके। एक कार्बन कॉपी रहती है, जैसे कि ऊपर हम लोगों ने देखा है, उसको आप अपने पास ले जाएंगे और जो उसकी मूल प्रति है उसको कक्ष निरीक्षक को सौंप देंगे। और यहाँ पर इम्पार्टेंट यानी महत्वपूर्ण अनुदेश दिया गया है, तो इसको अवश्य आप लोग पढ़िएगा। लिखा गया है, पहला है सभी प्रश्नों के उत्तर दें, सभी प्रश्नों के उत्तर समान है, ओके। दूसरे नंबर पर है उत्तर पत्रक पर अभ्यर्थी अपना अनुक्रमांक क्या-क्या लिखना है, अनुक्रमांक, विषय, प्रश्न पत्र का सही कोड एवं सीरीज अंकित करें, अन्यथा उत्तर पत्रक का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा। बहुत क्लियर लिखा है, ध्यान रखना है आपको। उसकी जिम्मेदारी स्वयं अभ्यर्थियों की होगी या अभ्यर्थी की होगी, ओके। तो इसलिए बहुत सावधानी से आप लोग पढ़ करिएगा फिलअप सारे जितने पॉइंट्स दिए गए हैं। अगला कह रहा है तीसरे नंबर पर इस परीक्षण पुस्तिका में 150 प्रश्न है। अब यह जीएस या प्रथम प्रश्न पत्र का है तो यहाँ पर 150 क्वेश्चन रहेंगे। अगर यही सी सेट यानी सेकंड पेपर रहेगा, सामान्य अध्ययन द्वितीय प्रश्न पत्र, तो वहाँ पर क्या रहेंगे, 100 क्वेश्चन, तो ध्यान रखना है। तो कह रहा है इस प्रश्न, इस परीक्षण पुस्तिका में 150 प्रश्न है, प्रत्येक प्रश्न के चार वैकल्पिक उत्तर उत्तर प्रश्न के नीचे दिए गए हैं। इन चारों में से केवल एक ही उत्तर सही है। ओके, एक ही सही उत्तर है। जिस उत्तर को आप सही सही या सबसे उचित समझते हैं, उत्तर पत्रक में उसके अक्षर वाले वृत्त को काले बॉल पॉइंट पेन से पूरा काला करें। तो जो सही चार वैकल्पिक जो चार ऑप्शन है उसमें से जो आपको सही लगेगा ए बी सी डी में से, उसे उसके नीचे वाले को काला कर देंगे आंसर शीट में। ओके, चार और फोर्थ नंबर पर कह रहा है अनुक्रमांक के अलावा परीक्षण पुस्तिका के कवर पेज पर कुछ न लिखिए। देखिए साफ साफ लिख दिया है। रफ कार्य के लिए परीक्षण पुस्तिका के अंत में दिए गए दो पृष्ठों का प्रयोग करें। इस बुकलेट सीरीज के पीछे रफ कार्य करने के लिए दिया है। ओके, वहाँ पर आप रफ कार्य जरूरत पड़े तो कर सकते हैं। पाँचवें नंबर पर लिखा है परीक्षण पुस्तिका खोलने के तुरंत बाद जांच कर लें कि परीक्षण पुस्तिका के सभी पेज भली भांति छपे हुए हैं ना। यदि परीक्षण पुस्तिका में कोई कमी हो तो निरीक्षक को दिखाकर उसी सीरीज व कोड की दूसरी पुस्तिका प्राप्त कर लें। तो यहाँ पर ध्यान रखिएगा, अनुदेश यहाँ पर दे दिया गया है कि अगर आप लोग क्या करेंगे, जब सीरीज मिलेगा, आदेश कक्ष निरीक्षक का मिलेगा, तो सील तोड़ लेंगे। जो ये सील है यहाँ से ब्रेक कर देंगे, तोड़ देंगे और जल्दी जल्दी सारे क्वेश्चन को 150 क्वेश्चन को देख लेंगे। कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी पेज पर क्वेश्चन प्रिंट अच्छे से नहीं हुए होते हैं या कुछ क्वेश्चन छूट जाते हैं, तो आप क्या करेंगे, कक्ष निरीक्षक को तुरंत इसकी सूचना देंगे और दूसरा बुकलेट आप प्राप्त कर लेंगे उसी सीरीज का, जो आपका सीरीज है, जैसे ए बी सी डी में से जो है वही आपको प्रोवाइड कराया जाएगा या मिलेगा। ओके, आगे हम लोग बढ़ते हैं छठे नंबर पर। गलत उत्तरों के लिए दंड का भी विधान है। क्या दंड है इसको भी देख लिया जाए। तो सिक्स नंबर पर उत्तर पत्रक में उम्मीदवार द्वारा दिए गए गलत उत्तरों के लिए दंड दिया जाएगा। फर्स्ट क्या है, कैसा दंड दिया जाएगा? प्रत्येक प्रश्न के लिए चार वैकल्पिक उत्तर हैं। ओके, उम्मीदवार द्वारा प्रत्येक प्रश्न के लिए दिए गए एक गलत उत्तर के लिए प्रश्न हेतु नियत किए गए अंकों का एक तिहाई, ध्यान रखना है, एक तिहाई दंड के रूप में काटा जाएगा। अगर आपका माइनस मार्किंग है और एक क्वेश्चन गलत हो जाता है तो एक तिहाई अंक आपसे काट लिया जाएगा सही में से। ओके, नंबर दो है, यदि कोई उम्मीदवार एक से अधिक उत्तर देता है तो इसे गलत उत्तर माना जाएगा। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ एक ही उत्तर जो एग्जैक्ट आपको लगे उसी को रंगिए, बार बार उत्तर चेंज न करिए। अगर बार बार उत्तर चेंज करते हैं तो भी गलत माना जाएगा, क्योंकि वाइटनर का प्रयोग आपको नहीं करना है या किसी प्रकार के ब्लेड या इत्यादि का प्रयोग नहीं करना है, जिससे कि खुरच करके आप क्या करते हैं कि दूसरे गोले को काला कर देते हैं तो भी दंड के रूप में वह गलत माना जाएगा। नंबर तीन है, यदि उम्मीदवार द्वारा कोई प्रश्न हल नहीं किया जाता है, अर्थात उम्मीदवार द्वारा उत्तर नहीं दिया जाता है, तो उस प्रश्न के लिए कोई दंड नहीं दिया जाएगा। यानी जो क्वेश्चन आपको नहीं आता है छोड़ सकते हैं या अभ्यर्थी द्वारा द्वारा कंपटीटर द्वारा छोड़ दिया जाता है तो उसका आपसे कोई अंक नहीं काटा जाएगा। ओके, तो ये ध्यान रखना है। आगे हम लोग बढ़ते हैं तो यह हिंदी में अनुदेश सब दिए गए थे, यही आगे भी दिया गया है इंग्लिश मीडियम में भी। क्यों? क्योंकि आप जब देखेंगे तो बुकलेट सीरीज के पीछे फिर यही इंस्ट्रक्शन इंग्लिश में भी प्रिंट रहेगा। आप अपनी सुविधा अनुसार लैंग्वेज का चुनाव करके पढ़ सकते हैं, सब कुछ वही रहेगा, सीरीज रहेगा, जनरल स्टडी, यहाँ पर पेपर कोड, समझ रहे ना, ये मार्क्स रहेंगे, टाइम टू our 200 number के, यहाँ पर आपको your roll number आपको fill up, write your roll number, इसमें आपको अंकों में भरना है, इन वर्ड यहाँ पर शब्दों में भरना है। फिर वही इंस्ट्रक्शन यहाँ पर सब दिए गए हैं, आप इसको पढ़ सकते हैं। इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो अभी हम लोग ऊपर पढ़े हैं यही सब है, तो आप लोग इसको अच्छे से देख लीजिएगा बहुत सावधानी से। ओके, और बिना इसे पढ़े आप लोग आगे जो क्वेश्चन है उसको सॉल्व न करिएगा। क्यों? क्योंकि जब प्रारंभिक गलतियां हो जाएंगी तो आप एग्ज़ाम दे करके भी क्या करेंगे, क्योंकि आपके आंसर शीट आयोग द्वारा चेक नहीं किया जाएगा, तो किसी प्रकार की गलती आपसे न हो, इसलिए अपने सेंटर पर समय से पहले पहुंच करके जो भी अनुदेश मिले या जो भी आपको बुकलेट और आंसर शीट मिले उस पर जो इंस्ट्रक्शन, इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं उसको अच्छे से पढ़ करके कूल माइंड के साथ आप सारे पॉइंट्स को फिलअप कर दीजिएगा। इसके बाद फिर आप लोग प्रश्न क्वेश्चन करना प्रारंभ करिएगा। जैसे घंटी आपको लगेगी, आपको आदेश मिलेगा कि अब आप प्रश्न करना प्रारंभ करिए, तो आप लोग करना प्रारंभ कर देंगे और आप रिलैक्स मूड में रहेंगे तो आप लोग क्या करेंगे कि अधिक से चार छः क्वेश्चन जो गलत होते हैं उसको भी आप सही कर लेंगे। नहीं तो अगर लेट पहुंचेंगे तो उसका दुष्परिणाम यह होता है, रिजल्ट यह होता है कि पाँच छः क्वेश्चन आते हुए आप गलत कर देते हैं। तो इतना आप लोग ध्यान रखिएगा, इन अनुदेशों को आप लोग अवश्य पढ़ लीजिएगा। ओके, अपने फ्रेंड्स को भी शेयर कर दीजिएगा। फिर इसी तरह इम्पॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन के साथ हम लोग मिलते हैं अगले भाग में।